सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube channel पे। तो आज हम आपके लिए एक नई और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आए हैं। तो इस वीडियो को अंत तक देखें और ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का बटन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हम आपके लिए ऐसी नॉलेजेबल वीडियोज़ लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
आज के हमारे इस खास प्रोग्राम में हमारी मेहमान है pakistan की जानी मानी journalist Arzoo kazmi साहिबा। ये हैं तो पाकिस्तानी, मगर pakistan से ज़्यादा इन्हें चाहने वाले इनके मद्दा हिंदुस्तान में हैं। Arzoo kazmi साहिबा से आज हम बात करेंगे Bharat और pakistan का जो मुस्तकबिल है, हमारा जो फ्यूचर है, उसके ऊपर। हम ये बात करेंगे कि आखिर वो कौन से इश्यूज हैं हमारे दरमियान जिसे लेकर हम एक दूसरे को शक की नजर से देखते हैं। Arzoo साहिबा, आपका प्रोग्राम में खैर मकदम है।
बहुत शुक्रिया Arvind जी कि आपने आज इनवाइट किया, बहुत अच्छा लगता है हमेशा आपसे बात करके। Thank you so much.
सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि इन दिनों Bharat में एक नया बयानिया यहाँ पर बन रहा है। लोग कहते हैं कि pakistan कोई मसला नहीं है और वो ये कहते हैं कि हम गलत बात को जाके पकड़ते हैं, असल में सारी प्रॉब्लम्स की जड़ जो है वो दीन इस्लाम है। वो ये कहते हैं कि हमारी तमाम जो प्रॉब्लम्स हैं उनके लिए इस्लाम जिम्मेदार है। आप इस बयानिए को किस तरह से देखती हैं?
आ, नहीं Arvind जी, मैं नहीं समझती कि आ, हर आ, मसले का जो मतलब जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसकी वजह इस्लाम है, आ, बल्कि आप ये कह सकते हैं कि मुस्लिम्स हैं, क्योंकि हर एक ने जो है वो अपना एक अलग मज़हब बना रखा है, हर एक का अपना एक इस्लाम चल रहा है। और उसमें ना सिर्फ ये कि हम हिंदू क्रिश्चियंस या किसी तरह के भी नॉन मुस्लिम्स की बात नहीं है, आपस में भी एक तरह की यूनिटी नहीं है और एक दूसरे के ऊपर भी अटैक होते रहते हैं। और ये चीज़ आज की नहीं है, ये कई साल पहले से हमारे यहाँ चली आ रही है। जब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने सबसे पहले अहमदियास को नॉन मुस्लिम डिक्लेयर किया था और उसके बाद जब ज़ियाउल हक की गवर्नमेंट आई और उसने और ज़्यादा मज़हब के नाम पर जो है एक तरह का कहना चाहिए चूरन बेचा और लोगों में जहर तकसीम किया, तो उस इसकी वजह से जो है वो pakistan में और जहाँ भी आप लोगों को देखते हैं जो इस रीजन के हैं, एक अजीब सा उनका बिहेवियर आपको दिखेगा, चाहे वो इंडियन मुस्लिम हो, चाहे वो पाकिस्तानी मुस्लिम हो, चाहे वो अफगानिस्तान के हो। तो ये चीज़ बहुत टाइम से ख़राब करने में सभी का हाथ है और आ, pakistan का भी उसमें है। और ये चीज़ हम बढ़ाते चले गए। अनफॉर्चुनेटली हमारे पास जो ऐसे लोग थे, जो ऐसा नहीं है कि हर आदमी ही गलत बात कर रहा था, लेकिन जो सही बात कर रहे थे हमने उनको सुना नहीं, हमने उनको टाइम नहीं दिया, हमने उनको मीडिया में नहीं आने दिया, उनकी आवाज़ लोगों तक पहुंचने नहीं दी। तो अनफॉर्चुनेटली सिर्फ वही लोग रह गए जो जहालत की बातें कर रहे थे, जो अपनी दुकानें एक तरह से चला रहे थे और मज़हब से ज़्यादा आपको पता है कि कोई चीज़ ऐसी है नहीं जो बिकती हो। तो यहाँ पर तो लोगों का ये हाल अभी भी है कि मज़हब के नाम पे लोग अपने पैसे, जेवर सब कुछ जो है वो देने के लिए तैयार रहते हैं। अब इस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए जो लोग हैं वो बहुत तादाद में कम है, उनको धमकियां भी मिलती रहती हैं, उनको हर तरह की थ्रेट्स आती हैं। तो ये चीज़ को इसलिए pakistan संभाल नहीं पा रहा है और यही इम्प्रेशन जो है वो ऑब्वियसली भारतीय लोगों को भी है pakistan के बारे में।
हमारे बहुत सारे सोशल मीडिया पे ऐसे लोग हैं जो बात करते हैं, जिनमें से बहुत सारों को आप भी जानती हैं, उनके साथ आपके प्रोग्राम्स होते हैं। वो तो तारीख को जुल्फ़िकार अली भुट्टो से शुरू नहीं करते, वो तो उसको बहुत पीछे लेकर जाते हैं। भुट्टो साहब तो बहुत बाद में आए हैं। आप क्या समझते हैं कि इस्लाम को जो लोग निशाना बनाते हैं वो ये तो नहीं फर्क करते कि वो वो अहमदिया है या सुन्नी है या शिया है, वो तो सीधा सीधा इस्लाम के ऊपर बात करते हैं। How do you feel about it?
देखिए Arvind जी, हर एक के हर एक का अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है, वो चाहे मेरे शो में आए या वो अपने किसी शो में बात करें, मैं किसी को कभी रोकती नहीं हूँ, उनकी अपनी मर्जी है। जो उनके फॉलोअर्स हैं वो सुनते हैं और जो मानना चाहे वो मान सकता है, जो नहीं मानना चाहे उसकी अपनी मर्जी है। लेकिन मैं यही समझती हूँ कि जो मुस्लिम्स हैं, चाहे वो हम हदीसों की बात अगर आप देखें, रिसेंटली जो एक बात चली थी जिसमें सऊदी क्राउन प्रिंस भी शामिल थे और उन्होंने कहा कि जी बहुत सी हदीसें ऐसी हैं जिसके ऊपर उनको डाउट है, तो बिल्कुल वो एक तरह से ठीक बात कर रहे हैं। मेरे अपने शो में एक साहब आए थे जो कि रिलीजियस स्कॉलर हैं और शहजाद सलीम, डॉक्टर शहजाद सलीम साहब, और उन्होंने कहा कि वो ठीक कह रहे हैं, बहुत सी हदीसें ऐसी हैं जिसको जिस पे हम बिलीव नहीं कर सकते और जिनको लेके आगे नहीं चलना चाहिए। लेकिन फिर वही बात है कि यहाँ पे लोग अपनी मर्जी का इस्लाम लेकर आते हैं, अपनी मर्जी की बात करते हैं और कुछ भी कह देंगे, इसने कहा था, उसने कहा था, या कई सौ साल पिछले टाइम की बात भी वो इसी तरीके से कोट कर देते हैं, चाहे उनकी अपनी मर्जी जहां पर होती है, जो चीज उनको सूट करे, यानी जिसको जैसा मजहब सूट कर रहा है वो उसी तरह की बात करता है। जहां तक pakistan बनने की बात है या 1947 की बात है, अब बहुत से लोग यहाँ पर pakistan में भी इस बात पे बिलीव रखते हैं कि वो मजहब की बुनियाद पे चाहे बनाया गया हो, मजहब का नाम लेके चाहे pakistan बनाया गया हो, लेकिन वो एक पॉलिटिक्स थी और वही पॉलिटिक्स अभी भी यहाँ पर pakistan में खेली जाती है। जो मजहबी जमातें हैं उनको आप देख लें कि किस तरह से वो एक्सप्लॉइट करते हैं, चाहे वो तादाद में कम है या फिर ये कि उनको कभी कोई ऐसी प्रोमिनेंट सीट पे आप कभी नहीं देखेंगे pakistan में कि उनको वोट पड़े हो या कुछ हो, लेकिन उनका होल्ड इतना होता है कि जो गवर्नमेंट भी आती है वो उनके दबाव में रहती है। तो बिल्कुल ये तो एक बहुत आम सी बात है कि जो मज़हब है उसको जो मेजॉरिटी में होता है वो माइनॉरिटी को दबा देता है। तो यहाँ पे भी अगर कोई माइनॉरिटी की बात भी करते हैं Bharat से या कहीं से, तो ज़ाहिर है यहाँ पे वही आ, काम किया जाता है जो majority most of the time करती है। तो मैं नहीं समझती कि, कि किसी के अगर किसी का पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि जी इस्लाम में जो है वो कोई प्रॉब्लम है, तो मुझे इस्लाम में नहीं, मुझे बेसिकली मुस्लिम्स के अंदर प्रॉब्लम नज़र आती है। इसलिए कि इस्लाम तो यूएई में भी है, वो तो आपको कतर और बहरीन में भी नजर आता है, तो वहां पे तो आपको इस तरह की चीजें नहीं मिलती कि जहाँ पे इतनी जहालत हो जो सऊदी अरब में या या किसी और कंट्री में। बल्कि यूएई की तो मैं बहुत एग्जांपल देती हूँ कि हमें तो उन्हें फॉलो करना चाहिए।
जी, शहजाद सलीम साहब को मैं भी जानता हूँ, उनसे तीन चार साल पहले मेरी एक दफ़ा फ़ोन पे बात हुई थी। गांधी साहब के ही वो दोस्त हैं और उन्हीं की ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए हैं। Arzoo kazmi को कैसा महसूस होता है जब हमारे यहाँ से लोग इस्लाम को निशाने पर लेते हैं? How do you feel about it?
Uh, नहीं, मुझे एज़ सच मैं उनकी बात सुन लेती हूँ और मुझे जैसे मैंने पहले कहा कि मुझे इस्लाम में एज़ सच इतना कोई प्रॉब्लम नहीं लगता, लेकिन
मेरे, मेरे कहने का मतलब है कि आपको क्या बुरा लगता है जब वो आपके मजहब को निशाना बनाते हैं?
नहीं, मुझे बुरा नहीं लगता क्योंकि उनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। मुझे बुरा उस वक्त लगेगा अगर जो बात वो कर रहे हैं उस बात में कोई सच्चाई होगी और मुझे लगेगा कि हाँ यही बात है। लेकिन अगर मुझे ऐसा लगेगा कि नहीं ऐसी बात नहीं है, ये सिर्फ इनकी मिसअंडरस्टैंडिंग है, तो मेरा ख्याल है मुझे उस पर गुस्से में नहीं आना चाहिए। और अगर वो कोई ऐसी बात कर रहे हैं जो वाकई में ठीक है और उस पर वो सही बात कर रहे हैं, तो उसके हिसाब से अगर मैं उनको सही समझ रही हूँ तो फिर मैं उस चीज़ को ठीक करूंगी। यानी मुझे दोनों सूरतों में, या अगर मैं भी किसी से बात करती हूँ तो या किसी के बारे में बात करती हूँ, चाहे कोई कंट्री हो कोई मजहब हो, तो लोगों को नाराज नहीं होना चाहिए। अगर तो दूसरा सामने वाला आपसे गलत बात कर रहा है तो वो तो गलत कर रहा है, उस पर परेशान होने की क्या जरूरत है। जो मेजोरिटी लोग उसको सुन रहे हैं या मेरे समेत, उनको मालूम है कि ये गलत बात कर, गलत कह रहा है और इसको मिसअंडरस्टैंडिंग है। और अगर वो ठीक कह रहा है और वो सही बात कह रहा है और मुझे यही बता रहा है और मैं खुद भी इस बात से एग्री करती हूँ कि हाँ जो बात इन्होंने की है वो ठीक है, तो मुझे उस चीज को सही करने की जरूरत होनी चाहिए, मुझे अपने आप को ठीक करना चाहिए ताकि मुझे दोबारा वो बात ना सुननी पड़े। तो मुझे समझ नहीं आती कि जब हम अपने शोज करते हैं, हम किसी से बात करते हैं, हम ट्विटर पे या शोज में कहीं भी बात करें, तो लोग इतने ज्यादा गुस्से में आ जाते हैं वो बात सुनने के बाद, और अगर उनको पसंद ना आए और यहाँ तक के तरह तरह के मैसेजेस करना शुरू कर देते हैं कि मार देंगे, ये कर देंगे। भाई क्यों मार दोगे? अगर हम गलत कह रहे हैं तो फिर तुम्हें परेशान होने की जरूरत ही नहीं, हम तो गलत कह रहे हैं, और अगर हम सही कह रहे हैं तो फिर उस चीज को ठीक कर लो। तो इसलिए इसलिए मैं
बार-बार जी, बार-बार मुसलमानों को ये क्यों जस्टिफाई करना पड़ता है कि इस्लाम अमन का दीन है, Islam is the religion of peace. ये बार-बार मुसलमान ईस्ट से लेकर वेस्ट तक हर जगह पर वो सफाई दे रहे होते हैं, क्या वजह है इसकी?
इसलिए कि मुसलमानों ने अपनी जो पिक्चर पेश की है दुनिया के आगे, वो इस बात की नफ़ी करती है। वो इस बात से एकदम कहना चाहिए अपोजिट उनका एक्शन जो है वो उस, उससे मैच नहीं करता। अगर आप एक वाइट पेपर ले लें और उसके ऊपर एक पूरा पेपर साफ हो और सिर्फ एक ब्लैक डॉट लगा दे तो आपकी नज़र उसी पे जाएगी। तो ये लोग तादाद में चाहे कम हो, जैसे मैंने कहा कि बहुत सी इस्लामिक कंट्रीज हैं, एक दो नहीं है, बेशुमार हैं, तो उसमें से अगर दो चार इस तरह के टेररिस्ट निकालती हैं, टेररिस्ट को सपोर्ट करती हैं, ये कहते हैं कि हम जो है वो गज़वा हिंद करेंगे या हम लोगों को मार देंगे, काट देंगे, या अफगानिस्तान में औरतों को जिस तरह से कोड़े मारे जाते हैं, तो हम बाकी किसी भी मुल्क को भूल जाते हैं, हमें किसी दूसरी इस्लामिक कंट्री का ख्याल ही नहीं आता। हमारा सारा फोकस सिर्फ और सिर्फ pakistan और अफगानिस्तान के ऊपर ही रहता है कि वहाँ पे क्या हो रहा है। ना हमें बांग्लादेश याद आता है, ना हमें यूएई याद आता है, ना बहरीन, ना कतर, कोई भी नहीं। हम सिर्फ उसी तरफ देखने में लग जाते हैं। ये एक ह्यूमन नेचर है। तो इसीलिए जब इस तरह की कोई एक्टिविटीज होती हैं किसी इस्लामिक कंट्री की तरफ से या किसी की तरफ से, इवन स्टेटमेंट भी अगर चला जाता है, हमारे यहाँ से तो खैर बहुत ही जाता है, कभी कहते हैं ऐसे बम मारेंगे कि हिंदू ही उसमें मरेंगे और मुसलमान जो है उन्हें कुछ नहीं होगा। अगर हम खुद अपनी तरफ से इस तरह की स्टेटमेंट्स देंगे, किसी और इस्लामिक कंट्री के ऊपर क्यों नहीं लोग बोलते, क्यों नहीं किसी और का नाम लिया जाता? सिर्फ अफगानिस्तान, pakistan और इसी तरफ के लोगों को क्यों कहा जाता है? क्योंकि हमने वही पिक्चर पेश की है, हमने अपने आप को वही बना के दिखाया है जो एक गलत पिक्चर है, और इसीलिए लोग हमें बोलते हैं।
जी।
इस, इस पे हमें आ, सुनने की या तो आदत डालनी होगी या फिर अपने आप को ठीक करना होगा।
जी, ये बात आपने बिल्कुल दुरुस्त कही। आगे बढ़ते हैं, pakistan में Rss के ऊपर बड़ी बात होती है और इन दिनों कुछ ज़्यादा ही होने लगी है। तो आप क्या समझती हैं Rss की आइडियोलॉजी क्या वाक़ई में एक रेसिस्ट आइडियोलॉजी है?
देखिए, जहाँ पे भी अगर कोई रिलीजियस टाइप की अगर कोई आइडियोलॉजी होगी, चाहे pakistan की हो या India की हो, तो उसको यही माना जाएगा कि कोई इंतहा पसंद तंजीम है या कोई एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप है, इसी तौर पे देखा जाता है। तो बिल्कुल pakistan में भी जब ये बात की जाती है, इवन अभी रिसेंटली इमरान खान साहब ने जो कहा था कि जी Rss की आइडियोलॉजी की वजह से हम Bharat के साथ टर्म्स हमारे अच्छे नहीं हो रहे, तो इंडियन मीडिया को चाहिए था कि उनसे पूछते कि आइडियोलॉजी है क्या, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको नहीं मालूम कि उसकी एक्चुअली आइडियोलॉजी है क्या Rss की। जैसे बहुत से लोगों को इस्लाम का या उसकी आइडियोलॉजी का नहीं पता और हम सिर्फ दो चार लोगों को देखकर हम एक तसव्वुर हमने बना लिया है कि हर कोई तलवार लेके और आ, कुछ ना कुछ खंजर लेके घूम रहा है यहाँ पे, ऐसा नहीं है। तो अगर हम स्टडी करें, जो कि आजकल लोगों को बहुत कम टाइम मिलता है कि वो किसी किस्म की कोई बुक पढ़े या किसी के बारे में पढ़े, तो ज़्यादा बेहतर होगा कि हम उस चीज़ को समझ के और उसके बाद बात करें। तो बिल्कुल प्राइम मिनिस्टर के पास तो टीम होती है पूरी, उनको तो ज़रूरत नहीं कि वो खुद पढ़े, लेकिन फिर भी अनफॉर्चुनेटली उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया और मेजॉरिटी लोग ज़ाहिर pakistan में उनको फॉलो जो करते हैं वो उसी बात को अंडरस्टैंड कर रहे हैं जो वो कह रहे हैं, उनको मान रहे हैं।
जी। जी। आप Rss को किस तरह से देखती हैं?
देखें, जहां पर कोई भी ऐसी तंजीम होगी, जैसे मैंने कहा कि कोई रिलीजियस किस्म के कोई चल रहे होंगे तो वो ऑब्वियसली वो इंतहा पसंद ही होंगे और मैं यही मानती हूँ कि वो अपने आप को सुपीरियर बताएंगे, चाहे वो मुस्लिम हो चाहे वो हिंदू हो। अगर Rss के हैं तो जाहिर है हिंदू उससे रिलेटेड होंगे, तो वो अपने आप को सुपीरियर बताएंगे, वो हर दूसरे मजहब को बताएंगे कि वो गलत है और जो चीज़ भी कही जाती है। सेम यही चीज़ इस्लाम में है कि इस्लाम में भी जितने रिलीजियस स्कॉलर्स हैं और जो मौलवी हैं वो अपने आप को बहुत सुपीरियर समझते हैं और वो हर दूसरे मजहब को समझते हैं कि इसको कोई मतलब इसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। तो इसी तरीके से लेकर मैं भी यही समझती हूँ और मेरा ख्याल है कि मैं सबको क्या, मैं अपने आप को भी कहती हूँ कि मुझे भी मजीद स्टडीज की ज़रूरत है, मुझे भी इस चीज़ को और पढ़ना और समझना है कि असल में ये क्या बताते हैं, क्या कहते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ तो यही एक तसव्वुर है कि एक इंतहा पसंद जमात है और एक इंतहा पसंद लोग हैं और चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम, जहाँ पे भी रिलीजन बीच में आ जाता है वहाँ पे यही चीज़ देखने में आती है। तो जिस तरह की वीडियोस हमने देखी हैं, जिस तरह के सोशल मीडिया पे हमने देखा है कि जय राम के नारे लगवा रहे थे या कुछ भी कर रहे थे, मुझे नहीं पता कहाँ तक ठीक है कहाँ तक गलत है, लेकिन जैसे हमारे यहाँ मैं कहती हूँ कि ज़बरदस्ती किसी को मुसलमान बनाना सही नहीं है, इसी तरह से किसी भी मज़हब का ज़बरदस्ती किसी के ऊपर थोपना जो है वो मैं समझती हूँ कि गलत है। तो वही आइडियोलॉजी मैं भी समझ रही हूँ, लेकिन हो सकता है मैं जैसे कह रही हूँ मैं गलत भी हो सकती हूँ और मुझे भी और ज़्यादा उसको चेक करने की ज़रूरत है। लेकिन अगेन इस इस चीज़ में मैं यही कहूँगी कि ऐसे लोग बहुत कम हैं और चाहे वो Bharat में हो या pakistan में हो, ये लोग जो इंतहा पसंद है इनकी तादाद इतनी नहीं है। सिर्फ वही बात है कि हम इनको इम्पोर्टेंस ज़्यादा दे रहे हैं बजाय इसके कि जो लोग पॉजिटिव बात कर रहे हैं, जो अच्छी चीज़ लेके आगे आना चाह रहे हैं, हम उनको टाइम नहीं दे रहे।
mohanbhagwat साहब जो कि Rss के प्रमुख हैं, उनके हेड हैं, उन्होंने हाल ही में एक बयान दिया कि हिंदुस्तान हमारे मुसलमान भाइयों के बगैर और हिंदू धर्म उनके बगैर अधूरा है। तो क्या आपने इस स्टेटमेंट को pakistan में किसी टेलीविजन चैनल पर देखा?
नहीं, मैंने ये स्टेटमेंट नहीं देखी बिल्कुल, किसी पाकिस्तानी चैनल पे मेरी नज़र से नहीं गुज़री, मैंने नहीं सुनी इनफैक्ट मैं भी
क्या pakistan में कोई ये बात कह सकता है कि pakistan हमारे हिंदू, सिख और जो मसीह भाई हैं उस बिरादरी के हैं, उनके बगैर अधूरा है?
ये कह सकते हैं अ, जिस वक़्त अ,
कभी किसी को सुना है आपने कहते हुए ये?
नहीं, मैंने कभी सुना नहीं, लेकिन अगर पॉलिटिशियंस चाहें तो वो कुछ भी कह सकते हैं और अगर उनको वोट लेने हों अ, माइनॉरिटीज़ से इलेक्शन के टाइम पे तो कुछ भी कहते हैं, तो हो सकता है कह भी दें। लेकिन दिल से अगर आप कहें कि कोई कहता है तो कोई नहीं कहता है यहाँ पे।
जी, mohanbhagwat साहब ने तो
एक एक स्टेटमेंट होती है और एक उस चीज़ को समझना होता है। एक होता है कि आप सच में उस बात को मान रहे हैं और आप बात कर रहे हैं और एक होता है कि आप सिर्फ़ एक स्टेटमेंट दे रहे हैं ताकि इंटरनेशनल लेवल पे लोग सुने और उस आपको बड़ा कोई अ, देवता माने तो वो कर सकते हैं लोग, लेकिन दिल से कोई इस बात को नहीं मानेगा, pakistan में तो कम से कम।
अगर pakistan में कोई ऐसा बयान दे कि pakistan हिंदुओं के बगैर अधूरा है, तो शायद उस आदमी के मुखालिफ इतने ज़्यादा खड़े हो जाएंगे कि वो उस उस वज़न को बर्दाश्त ना कर पाए, उस तनकीद को।
हुँ।
लेकिन हिंदुस्तान में ऐसा नहीं हुआ। mohanbhagwat साहब ने बयान दिया और वो कोई पॉलिटिशियन भी नहीं है और हमारे यहाँ कोई इलेक्शन भी नहीं है। तो ये एक बड़ी बात है। Rss का क्लेम इस धरती के ऊपर है। वो ये नहीं कहते कि हिंदू रिलीजन का हमारे पास कोई सोल प्रोपराइटरशिप है, क्योंकि हिंदुइज्म का एक वर्जन नहीं है, हमारे लाखों हिंदू धर्म के अंदर ही देवी देवता हैं। तो Rss क्लेम नहीं कर सकता कि हम हिंदू धर्म के पैरोकार हैं, हमारे पास यही है सही डेफिनेशन।
हुँ।
उनका क्लेम इस धरती के ऊपर है, जो कि मैं समझता हूं कि हर इंसान का होना चाहिए, जो जहां पे पला बड़ा हो वो अपने आप को अगर धरती से एसोसिएट करे तो बड़ी अच्छी बात है। इसके कंपैरिजन में अगर हम देखें, हिजबुल मुजाहिदीन हो, लश्कर तैयबा, जैश मोहम्मद, सिपाह सहाबा, बोको हराम तक चले जाएं आप अफ्रीका में, अल शबाब, आईसिस और अलकायदा, एक की भी एफिलिएशन किसी मिट्टी के साथ, किसी सरजमीन के साथ नहीं है, सबकी मजहब के साथ है।
हुँ।
तो फिर दोनों को इक्वेट करना कहां तक जायज है?
नहीं, देखें Arvind, pakistan में तो ये चीज़ इसलिए भी नहीं कही जा सकती ना कि pakistan हिंदूज़ के बगैर जो है वो हिंदुओं के बगैर अधूरा है या क्रिश्चियंस का या किसी का नाम, क्योंकि अगर pakistan ये समझता होता तो फिर वो जो मियाँ मिट्ठू के केसेस चल रहे हैं और जो इस तरह के अ, हिंदू बच्चियों को उठाने वाली और इवन क्रिश्चियन बच्चियों को अ, क जो उठा लेते हैं और ये सब कुछ ना हो रहा होता। pakistan में हम सिर्फ़ सिर्फ़ यहाँ पे सिर्फ़ मुसलमानों को ही मानते हैं और अगर कोई और किसी मज़हब का है तो उसको तो हम इंसान ही नहीं समझते, वो किसी और मज़हब का है वो तो बात बाद में आ जाती है। तो बिल्कुल इस ज़मीन से अ, जुड़े हुए हैं, ये आप अच्छी बात कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे ये ये जैसे मैंने पहले कहा कि मज़हब एक बिज़नेस के तौर पे लिया जाता है, चाहे कोई भी अ, रिलीजियस स्कॉलर हो, कोई आप स्कॉलर तो खैर इनको नहीं मैं मानती, मौलवियों को नहीं कहना चाहिए, लेकिन जो ये मदरसे चला रहे हैं, जो ये डोनेशंस जमा कर रहे होते हैं, कभी ग़ज़वा हिंद के नाम पे, कभी kashmir के नाम पे, कभी फ़लस्तीन के नाम पर, इनका कभी आप लिविंग स्टैंडर्ड देखिए तो आप हैरान हो जाएंगे कि इनके पास क्या चीज़ नहीं है। इनके बच्चे बाहर पढ़ रहे होते हैं, ये बिल्कुल इसी तरह से है जैसे कोई आदमी जो ड्रग्स बेचता हो, वो अपने बच्चों को कभी ड्रग्स नहीं देता, वो कहता है उनको उस ड्रग्स से अलग रखता है।
जी, जी।
इसी तरह से ये लोग जो अपने मदरसे इन्होंने खोल के रखे हैं और लोगों के पास कुछ है नहीं, इतने इतनी पॉपुलेशन इतनी खौफनाक तरीके से बढ़ गई है कि लोगों के पास अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए और खिलाने के लिए पैसे नहीं है, तो वो इन मदरसों में उन बच्चों को छोड़कर आ जाते हैं और ये जो मौलवी हैं ये अपने बच्चे बाहर पढ़ाते हैं और वो बच्चे जो गरीब घरों के होते हैं वो इनके घर में नौकरों की तरह काम भी कर रहे होते हैं, इनके साथ जो ये सिखा रहे होते हैं, नफरत सिखा रहे होते हैं दूसरे मजहब से, वो भी बता रहे होते हैं। बहुत सी वीडियोस आपने देखी होंगी जिसमें बच्चे तलवारें लेके खड़े हैं और वो ये बता रहे हैं कि हमने काफिरों का सर जो है वो काट देना है, ये कर देना है। ये कहाँ से ये बातें आती हैं? ये बातें इन्हीं मदरसों से आती हैं।
इसमें कोई शक नहीं। जी, जी।
जी।
ये बात आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। यहाँ तक कि आज तक किसी ने इस बात पर भी एतराज़ नहीं किया कि हिज़बुल मुजाहिदीन का जो लोगो है, दो तरफ दो ए के फोर्टी सेवन और उनके दरमियान में कुरान पाक रखी हुई है, कभी किसी ने ये नहीं कहा कि ये हमारी सबसे मुकद्दस किताब की बेअदबी हो रही है, हम इसको बंदूक के ऊपर कैसे रख सकते हैं और उसके बाद ये कैसे क्लेम कर सकते हैं कि इस्लाम अमन का दर्स देता है। ये आप जैसे लोगों का काम है और आप तो खैर बहुत ज्यादा बोल्ड हैं, इन पे बातें करती रहती हैं। आगे बढ़ते हैं आरज़ू साहिबा, बहुत सारे शिकवे शिकायत हैं दोनों तरफ, मैं दोनों तरफ की बात करूंगा। हिंदुस्तान में अब लोगों का ये कहना है कि pakistan का जो नजरिया है, the idea of pakistan, दो कौमी नजरिया, वो एक कोई इंक्लूसिव आइडिया नहीं है, वहां सब बराबर नहीं है। आप क्या कहेंगी?
pakistan के लिहाज से अगर आप बात करते हैं तो बिल्कुल pakistan में सब कुछ बराबर नहीं है और जिस तरह से यहाँ पे अगर आप कहें कि दो कौमी नज़रिए के तौर पे यहाँ पे जब pakistan बनाया गया था उस वक्त से लेके अभी तक बहुत ज़्यादा चेंजेस आ गए हैं और हरगिज़ मेरा नहीं ख्याल कि ये वो pakistan है जिसको बनाने के लिए जिन्ना साहब ने काम किया या उन्होंने एक मेहनत की या कहना चाहिए बनाया। क्योंकि मुझे याद है कि मेरे बचपन तक तो जो है काफ़ी मैं मॉडर्न तरीके से लोगों को देखती थी कि वो रहते हैं और इवन मेरे नाना दादा हमेशा पैंट कोट टाई ये वो और इस तरह के कोई मज़हबी बातें नहीं होती थी, हर तर, हर तरह के लोगों का आना जाना घर में, हर रिलीजन के लोगों का आना जाना, शिया सुन्नी झगड़े हमने नहीं देखे कोई ख़ास। और हमारे घर में ही बैठकर जो है, क्योंकि मेरे फादर भी जर्नलिस्ट थे तो और, और दूसरे जर्नलिस्ट आते थे तो बैठकर बात होती थी और एक दूसरे से उल्टी बात कर रहे होते थे लोग, मतलब कोई कुछ कह रहा है कोई कुछ कह रहा है, कभी किसी ने किसी का गिरेबान नहीं पकड़ा कि तुमने ये बात क्यों कर दी। लेकिन अब वो चीज़ नहीं है pakistan में।
जी।
pakistan में उस तरह से आ, बात नहीं सुनी जाती, टॉलरेंस ख़त्म हो चुकी है और लोग एक दूसरे की बात सुनने को तैयार नहीं है। तो बिल्कुल हम pakistan को स्टोन एज की तरफ ले जा रहे हैं, हम pakistan को एजुकेशन की तरफ अनफॉर्चुनेटली नहीं लेके जा रहे जो हमें लेके जाना चाहिए था। और हमें इसको आ, ऐसा बनाना चाहिए था कि हाँ, Bharat भी कहता है कि अच्छा किया इन्होंने कि इतनी ज़बरदस्त तरक्की हुई है, इतनी प्रोग्रेस हुई है जो शायद यहाँ पर उन मुसलमानों की ना होती, लेकिन हमने उससे उल्टा काम किया। हमने हर चीज़ में अपने आप को गिराते चले गए, और चाहे वो एजुकेशन की फील्ड हो, चाहे वो हमारे बिहेवियर हो, चाहे हमारा दूसरे मज़हब के साथ इंटरेक्शन हो, हमने हर जगह पर अपने आप को एक फेल्ड स्टेट के तौर पे इस्टेब्लिश करके दिखाया और हिंदुस्तान को ये बात करने का मौका दिया कि ये लोगों ने, इन्होंने pakistan बना के गलती की थी, जो कि हमें, जो हम संभाल सकते थे लेकिन हमने नहीं संभाला।
क्या जी। क्या pakistan में अब भी दो कौमें रहती हैं?
दो कौमें किस तरह से?
जैसे दो कौमी नज़रिया है जो आज भी बच्चों को पढ़ाया जाता है, मुल्क का वज़ीर आज़म उस पर हलफ उठाता है कि मैं इसके तशख़्ख़ुस को मेंटेन करूँगा जब प्राइम मिनिस्टर बन जाऊँगा।
हम्म। हम्म।
तो क्या pakistan में आज भी दो कौमें आबाद हैं?
नहीं, pakistan में आज भी दो कौमें आबाद हैं, लेकिन बहुत एक कौम जो है वो बहुत कम तादाद में है और उसको हम जिस तरीके से ज़बरदस्ती में उनके मज़हब बदलवा रहे हैं और उनको बाय फोर्स इस्लाम में लाया जा रहा है, तो उससे लगता नहीं कि ये आगे दस पंद्रह साल के बाद अगर आप देखेंगे तो आपको ये दो कौमें नज़र नहीं आएंगी।
जी, मेरा सवाल ये है कि आज हम नेशन स्टेट में रहते हैं और हर वो शख्स जो pakistan की जियोग्राफिकल बाउंड्रीज़ में रहता है, वो पाकिस्तानी है।
आपको एक हम्म। हम्म।
अगर इंडियन मुस्लिम है तो वो इंडियन है पहले, उसके बाद मुस्लिम लगता है। तो pakistan में मैं समझता हूँ जो pakistan में रहता हो, जिसके पास pakistan का आइडेंटिटी कार्ड हो, कोई पासपोर्ट हो, कोई भी कोई भी शनाख्ती कार्ड हो, वो उतना ही पाकिस्तानी है जितना कोई मुसलमान है। फिर वो चाहे उसका मज़हब हिंदू हो या मुसलमान हो, मसीह हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो जिस दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर pakistan बना था, क्या आज भी pakistan में दो कौमें रहती हैं? ये मेरा सवाल है। या एक ही कौम रहती है, पाकिस्तानी कौम?
जी।
नहीं, pakistan में एक ही कौम है, वही आपको बता रही थी कि pakistan में दो कौमी नजरिया तो ये था ना कि जी आ, हिंदू और मुसलमान साथ नहीं रह सकते, इसलिए मुसलमानों को एक अलग मुल्क बनाना था और उन्होंने बना दिया। तो pakistan में भी अभी उसी के ऊपर रह रहे हैं और उनका ख्याल है कि यहाँ पे कोई और नहीं रह सकता, यहाँ पे सिर्फ मुसलमानों को ही रहना चाहिए, यहाँ पे सिर्फ मुसलमानों का ही राज होना चाहिए और उन्हीं को आगे रहना चाहिए। तो ये चीज तो मैं आपको वही बताने की कोशिश कर रही हूँ कि अभी भी हम उसी चीज के ऊपर हैं और इसीलिए हम किसी और कौम को आबाद होने ही नहीं दे रहे, क्योंकि हमें जो है वो दो कौमी नजरिया तो यही था कि हिंदू और मुसलमान आपस में नहीं रह सकते। और जब pakistan बन गया तो इनके हिसाब से जितने हिंदू थे या तो वो मुसलमान हो जाते या फिर वो हिंदुस्तान चले जाना चाहिए था।
लेकिन जिन्ना साहब ने 11 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की अपनी स्पीच में कहा कि आज के बाद हिंदू हिंदू नहीं रहेगा, मुसलमान मुसलमान नहीं रहेगा, not in the religion sense but in the political sense. State का मजहब से कोई लेना देना नहीं होगा, स्टेट के लिए सब बराबर हैं। तो उस हिसाब से फिर उन्नीस सौ सैंतालीस चौदह अगस्त को पाकिस्तानी कौम बन गए वो हिंदू जो कि वहां रह गए, वो मसीह, वो सिख, वो, वो तमाम पाकिस्तानी हो गए। तो फिर आज अपने मुल्क में दो कौमी नजरिए को पढ़ाना, बच्चों के अंदर वो जहर घोलना कहां तक दुरुस्त है? pakistan में दो कौमें तो नहीं रहती। मैं इसको थोड़ा सा अगर एक्सप्लेन करता हूं, जैसे एक नारा है, बड़ा ही पॉपुलर नारा है कि pakistan का मतलब क्या, आगे से जवाब आता है ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। वही ठीक है, वही वही मतलब है कि अल, कि it's it's all about Islam. तो मैं ये पूछता हूं कि फिर उन लोगों का जो कि ला इलाहा इल्लल्लाह में यकीन नहीं रखते, क्या वो पाकिस्तानी नहीं है? तो जवाब होगा नहीं, ऐसा तो नहीं है, वो बिल्कुल पाकिस्तानी है। तो फिर pakistan का मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह कैसे हो सकता है? pakistan का आइडिया तो एक इंक्लूसिव आइडिया होना चाहिए, जिसके अंदर आप ये कहें कि हर वो शख्स जो हमारी ज्योग्राफियाई हुदूद में रहता हो वो उतना ही पाकिस्तानी है जितना कि कोई दूसरा है। तो आज एक वक्त में दो कौमी नजरिया रहा होगा, आपने दिया, मुल्क बनाया है, लेकिन अब जब pakistan बन गया है तो इस दो कौमी नजरिए को बार बार इसको आउट एंड लाउड इसको बोलना और प्रोपगेट करना, इससे अगर आप कोई नुकसान कर रहे हैं तो अपने ही मुल्क का नुकसान कर रहे हैं।
नहीं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं Arvind, बिल्कुल मिस्टर जिन्ना की ये स्पीच है। और लेकिन आ, उसके बाद वो कितने दिन रहे ये भी आप देखिए ना कि उनकी तो pakistan बनने के कुछ ही टाइम के बाद उनकी डेथ हो गई थी और उसके बाद जिस तरह के लोग आए और जिस तरह के लोग आने शुरू हुए, चाहे वो हमारे एस्टेब्लिशमेंट के हों, हमारे फौज के हों, जिस तरह की गवर्नमेंट्स रही हैं, उन सब ने उनकी बात को एकदम ही रिजेक्ट कर दिया, एक तरह से मैं रिजेक्ट करना ही बोलूंगी। और आ, उ, उसको उसके बजाय वो एक मौलवियों वाली सोच लेकर आगे बढ़े और यही नारा आगे चलता चला गया। और उसके बाद हमने अपनी जो टेक्स्ट बुक्स है उसमें तक ये लिखा है कि हिंदुओं को मार देना चाहिए या काफिरों को मार देना चाहिए, क्या नहीं। तो ये चीज़ अगर मेरा ख्याल है मिस्टर जिन्ना होते तो I don't think कि इस तरह के कोई टेक्स्ट बुक्स होती हैं हमारे यहाँ या इस तरह का बच्चों को पढ़ाया जा रहा होता। मैं कहीं दूर क्या जाऊं, मेरी अपनी फैमिली में से एक बच्चे ने मुझे कहा कि आप नमस्कार क्यों करती हैं अपने शो में, मुझे देख के गुस्सा आता है। तो मैंने कहा तुम्हें गुस्सा क्यों आता है? छोटा सा बच्चा है, हार्डली टेन इयर्स का होगा या इलेवन इयर्स का, तो वो मुझे नहीं बता सका कि उसको गुस्सा क्यों आता है। तो मैंने आ, उसके पेरेंट्स से कहा कि इसको जरा चेक करें कि ये कहाँ जा रहा है, किनके साथ बैठ रहा है, क्योंकि इसको मेरे नमस्कार करने से क्यों गुस्सा आ रहा है। लेकिन खैर उन्होंने कहा हम देखेंगे ये वो। तो अगर आप बच्चे को आपके घर में नहीं भी हो रहा कुछ, लेकिन आपका बच्चा बाहर जा रहा है और वो बाहर के लोगों से इसी तरह की बातें सुन रहा है, तो फिर यही होगा, यही रिएक्शन आना चाहिए था लोगों का, और यही कुछ हो रहा है जो pakistan में है। इसमें मिस्टर जिन्ना ने जो बात की थी आ, उन्होंने अपनी तरफ से बड़े साफ दिल के साथ कहा था, लेकिन बाद में क्या हुआ, किस तरह के लोग आए, हमारी इवन हमारी फौज में आधे से ज्यादा लोग इस तरह के हैं, इसी माइंडसेट के हैं, जिनका ख्याल है कि हर किसी का सर उतार देना चाहिए, हर किसी को जो है वो वही टू नेशन थ्योरी के ऊपर बहुत ज्यादा जिनका ख्याल है कि ये नारा लेके आगे जाना चाहिए।
जी।
जहाँ पे जितने लोग रहते हैं बिल्कुल आ, वो सबसे पहले पाकिस्तानी हैं और उसके बाद कोई मजहब जो है वो आता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम ऐसा नहीं देखते, और जो मुसलमान नहीं है तो हम पहले उसका मजहब ले आते हैं और बाद में उसकी जो है नेशनलिटी बाद में हो जाती है।
जी।
लेकिन उससे भी पहले हम, जैसे मैंने पहले कहा कि इंसान ही नहीं समझ रहे, और यही सोचा जा रहा था कि जो लोग हैं उनको वहां चले जाना चाहिए था, वापस यहाँ पर नहीं रहना चाहिए था। और ये चीज Arvind बहुत सालों से, जैसे मैं कह रही हूँ, चली आ रही है और इसको बहुत पहले रोक देना चाहिए था। और इस वक्त तो ये इतनी ज्यादा बिगड़ चुकी है कि मुझे नहीं लगता कि इसे कंट्रोल करना कोई आसान काम होगा।
जिन्ना साहब की स्पीचेस को अगर हम देखें तो बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रडिक्शन है।
हाँ।
उनकी 11 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की स्पीच को तो हर कोई कोट करता है, मगर उसके बाद जो उन्होंने कराची में बार काउंसिल को कहा कि इस मुल्क का निज़ाम क्या होगा, वो उसके बिल्कुल जो है ऑपोजिट है। खैर आगे बढ़ते हैं, हम हर एक उस मसले पर बात करना मेरी कोशिश होगी जिसको लेकर हमारे यहाँ पे लोगों में बहुत ज़्यादा सवालात हैं उनके ज़हन में। kashmir, पिछले 30 साल से जो kashmir में हो रहा है, आप उसे आज़ादी की तहरीक समझती हैं या फिर दहशतगर्दी समझती हैं?
देखें जो kashmir में जो कुछ हो रहा है आ, वो सबसे पहले तो ये कि वो मैं, मैं समझती हूँ कि कुछ लोग हैं जो बिल्कुल वहाँ से चाहते हैं, जैसे हमारे यहाँ बलूचिस्तान से कुछ लोग चाहते हैं या सिंध से कुछ लोग चाहते हैं कि अलग एक कंट्री बन जाए, सिंधु देश हो जाए या बलूचिस्तान को अलग कर दिया जाए। इसी तरह के लोग kashmir में भी मौजूद हैं और ये तहरीकें चलती रहती हैं। हर मुल्क में इस तरह की, हमारे जैसे कंट्रीज में इस तरह की तहरीकें चलती रहती हैं। लेकिन अ, असल बात ये है कि अगर कोई वहां से ये कह रहा है इंडियन kashmir से कि हम अलग होना चाहते हैं या हम अप, अपनी अलग कंट्री बनाना चाहते हैं या हम pakistan के साथ जाना चाहते हैं, कोई भी बात हो, उनको बजाय उसको नेगेटिव लेने के ये देखना चाहिए कि उन लोगों को वहां पे क्या प्रॉब्लम है, वो किस चीज की शिकायत कर रहे हैं। आप आपके घर में कोई अगर शिकायत करता है कि मुझे आपके घर में नहीं रहना, अपना सामान लेके मैं जा रहा हूँ, तो वो आप उसको रोक के पूछते तो हैं ना कि आपको क्या प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है, उसके अगेंस्ट एक्शन नहीं किया जाता, उसके अगेंस्ट दूसरे के ऊपर एक्शन नहीं किया जाता अगर वो किसी दूसरे के घर में जाना चाह रहा है। मैं यही चीज बलूचिस्तान के लिए कहती हूँ, यही चीज मैं सिंध के लिए कहती हूँ और यही चीज मैं kashmir के लिए कहूंगी जो इंडियन साइड पे है। जो लोग ऐसी बात कर रहे हैं उनको उनको देखना चाहिए।
आप क्या समझती हैं इंडियन जी इंडियन kashmir में जो तहरीक है, आप उसे आपने इक्वेट किया उसे बलूचिस्तान के साथ, तो आप क्या समझती हैं क्यों लड़ रहे हैं kashmir के लोग?
जी।
क्या चाहते हैं?
देखें, kashmir के लोग जो हैं वो तो आपको ज्यादा बेहतर कश्मीरी ही बता सकेंगे कि उनको Bharat में रहते हुए क्या प्रॉब्लम्स हैं। अगर वो उनको उनके राइट्स नहीं दिए जा रहे, अगर जैसे हमने ये सुना था बहुत टाइम तक इंटरनेट बंद था, और खैर इस पे इनकार नहीं किया जा सकता कि इंटरनेट बंद था और वहां पे बहुत लोगों को हमने फुटेजेस भी देखी हैं जिस तरह से मारा पीटा गया, तो चाहे उनको कंट्रोल करने के लिए साथ साथ हमारी तरफ से भी, मैं ये नहीं कहूंगी कि pakistan के हाथ बिल्कुल साफ हैं, यहाँ पे हाफिज सईद और इस तरह के लोगों ने कई स्टेटमेंट्स दी जिसमें उन्होंने कहा कि हम यहाँ से लड़के भेजेंगे, जिहादी भेजेंगे जो kashmir को आज़ाद कराएंगे, और यहाँ से भी कई बार ऐसी चीजें हुई हैं जिससे kashmir में मजीद गड़बड़ मची है। और आप कह सकते हैं कि एक चीज को
मैं ये जानना चाहता हूं कि आप आप क्या समझती हैं, आप ए, मैं pakistan का मौक़िफ़ नहीं, मैं जानना चाहता हूं Arzoo kazmi साहिबा के नज़दीक kashmir के लोग क्या चाहते हैं?
आ, मेरे ख्याल से kashmir के लोग जो हैं वो आ, अपने इंडिपेंडेंट तरीके से रहना चाहते हैं, मेजॉरिटी, और आ, वो चाहते हैं कि आ, उनको उनकी मर्जी से रहने दिया जाए। और सबसे बड़ा मसला जो है वो पानी का है, और दोनों तरफ के kashmir के लोग ये चाहते हैं कि पानी वो अपनी मर्जी से दें, चाहे Bharat को या pakistan को, जिसके ऊपर कोई बात नहीं करता। सबको ये लगता है कि शायद जमीन का मसला है, सबको लगता है शायद कश्मीरियों का मसला है, लेकिन kashmir से जो पानी निकलता है pakistan की तरफ भी आता है, Bharat की तरफ भी है। अ, सबसे बड़ा इश्यू जो मैंने सुना है लोगों से वो ये है कि वो चाहते हैं कि वो अपनी मर्जी से जो है अपने जो उनके पास पानी के ज़ख़ायर हैं या कोई और चीज़ है उसको वो अपनी मर्जी से अपना चाहे पेमेंट लेके या जिस तरीके से भी वो खुद हैंडल करना चाह रहे हैं, जो वो नहीं कर पा रहे क्योंकि गवर्नमेंट्स कर रही हैं। बिल्कुल सेम यही चीज़ मैं फिर आप कहेंगे कि मैं बलूचिस्तान ले आई, लेकिन सेम यही चीज़ बलूचिस्तान के साथ है कि वहाँ पे जो ज़ख़ायर हैं, चाहे वो सुई गैस के हों या किसी चीज़ के, वहाँ के बलूचिस्तान के लोग चाहते हैं कि वो खुद हैंडल करें क्योंकि वो चीज़ें उन्हीं को नहीं मिल रही बलूचिस्तान के लोगों को, जो वहाँ से निकल के बाकी पूरे pakistan में जा रही हैं। और वो चाहते हैं, कई बार उन्होंने, आपने सुना भी होगा कि कभी गैस की पाइपलाइन उड़ा दी, कभी कुछ कर दिया, तो वो भी इसी तरह का प्रोटेस्ट है कि जो चीज़ उनके पास है वो अपनी मर्जी से उसको डिस्ट्रीब्यूट करना चाह रहे हैं या सेल करना चाह रहे हैं, जो भी करना चाह रहे हैं। तो वो चीज़ मेरे ख्याल है kashmir के साथ भी यही इशू है कि kashmir के लोग चाहते हैं कि वो इंडिपेंडेंट हो जाएं और वो जो पानी है और दूसरी चीज़ है उसको वो खुद हैंडल करना चाह रहे हैं।
तो आप ये समझ रहे हैं, आप ये कहना चाह रही हैं कि बलूचिस्तान में और kashmir में अपने रिसोर्सेज को लेकर लोगों की जद्दोजहद है।
बिल्कुल, इनसिक्योरिटीज हैं और होनी भी चाहिए।
तो फिर ऐसा क्यों है कि मैं कश्मीरी सेपरेटिस्ट लीडर सैयद अली शाह गिलानी साहब ये कहते हैं कि एक मुसलमान का गैर मुस्लिम मुआशरे में रहना उस तरह से है जैसे बिन पानी के मछली के। रिसोर्सेज की बात तो मैंने आज तक कभी नहीं सुनी। अच्छा, वो तो कहते हैं हम क्या चाहते आज़ादी, आज़ादी का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। पानी के लिए कोई अपने यहाँ से कश्मीरी हिंदुओं को मार के तो नहीं निकालेगा कि हमें पानी नहीं मिल रहा तो कश्मीरी हिंदुओं को यहाँ से निकाल दो। क्या आप वाकई में समझती हैं कि kashmir का मसला वहां के लोगों के रिसोर्सेज की लड़ाई है?
मुझे तो यही लगता है कि रिसोर्सेज की लड़ाई है। और जहां तक वहां के लीडर्स की बात है तो वो बिल्कुल इसी तरह है जैसे pakistan के लीडर हैं या कहीं भी दुनिया के किसी जगह के भी लीडर होते हैं, उनकी एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट होती है जिसके ऊपर कोई ख़ास मैं तो उसको सीरियसली नहीं लेती क्योंकि वो एक पॉलिटिक्स खेल रहे हैं, उनको अपनी कुर्सी बचानी है, उनको अपना एक होल्ड रखना है, क्योंकि इन लोगों की ईगो बहुत होती है। इनके लिए किसी भी दूसरे इंसान की ज़िंदगी या उनके लोगों की ज़िंदगी मैं कहूँ, चाहे मुल्क हो, चाहे आ, कोई कोई सूबा हो या कुछ भी हो, उससे ज़्यादा इनकी ईगो होती है। और ये अपने आप को जैसे कोई प्राइम मिनिस्टर हो या कोई कहीं का, अगर जिस वक्त वो इलेक्शन हारते हैं तो मेरे ख्याल है उनको जितनी तकलीफ होती है उतनी शायद कभी कभी इन लोगों को नहीं होती, क्योंकि ऊपर जाना बहुत आसान होता है, लेकिन वहां से गिरना जो है ना उस वो बड़ा तकलीफ देह होता है। तो ये लोग अपनी पॉलिटिक्स को बचाने के लिए किसी भी लेवल पे चले जाते हैं, मजहब को भी इस्तेमाल करते हैं, और क्यों नहीं रह सकते हिंदुओं के साथ? इतने सालों से तो रह रहे हैं आप। आप अगर मार मार के किसी को निकाल दें और कहें कि हम नहीं रह सकते तो वो एक अलग कहानी है।
जी।
लेकिन ये कि kashmir में जो है जो कुछ हो रहा है और जिस तरह से हम देखते हैं कि वहाँ की पॉलिटिक्स जो है वो बिल्कुल सेम ऐसे ही है जैसे pakistan की हो या Bharat की अपनी अंदरूनी कोई पॉलिटिक्स हो, कि वहां पर सिर्फ गेम खेला जा रहा है पॉलिटिक्स का, ना लोगों को किसी से, ना पॉलिटिशियंस को किसी इंसान से दिलचस्पी है और ना ही अपनी जमीन से प्यार है। ये लोग सिर्फ अपनी पोजीशन को पकड़े रखने के लिए किसी भी तरह के स्टेटमेंट्स दे रहे हैं।
जी, जी। ठीक है। मैं दरियाए रावी के ऊपर से जब लाहौर से आप फैसलाबाद की तरफ जाते हैं तो एक पुल आता है बड़ा, उसके ऊपर से जब आप गुजरते हैं तो मेरे एक दोस्त ने कहा कि Arvind भाई देखें ये रा, रावी का जो पानी है ये हिंदुस्तान हमें नहीं देता, जितना देना चाहिए हमारे हिस्से का वो नहीं देता। आपको क्या लगता है हिंदुस्तान पानी क्यों नहीं देता रावी का आपको?
आ, ये तो हो सकता है कि इन लोगों की आपस में जो एग्रीमेंट हुआ हुआ है उस उस हिसाब से ही कुछ पानी की तकसीम होती होगी, लेकिन मैंने अभी तक नहीं सुना कि हिंदुस्तान पानी नहीं देता। बल्कि अगर बारिशें हो जाएं तो और मुश्किल हो जाती है, क्योंकि वहां से आप लोग जो है वो बंद खोल देते हैं और यहाँ पर फ्लड आ जाता है। तो आ, मेरा ख्याल है बहुत सी चीजें Arvind जी ऐसी हैं जो कि असल हकीकत नहीं है, चाहे वो pakistan की तरफ से हो चाहे Bharat की तरफ से। हम लोगों ने हर
Indus water treaty, Indus water treaty के हिसाब से, माफ करें मैं आपको टोक रहा हूं यहाँ पे, इंडस वाटर ट्रीटी के हिसाब से pakistan को चनाब, इंडस और झेलम का पानी मिलना था, जो कि आपको मिल रहा है। रावी, ब्यास और सतलुज जो है वो हिंदुस्तान के लिए ये दरिया थे, तो बाकी सारे तो pakistan की तरफ बहते हैं। तो पानी तो अस्सी अस्सी फीसद के करीब इंडस वाटर ट्रीटी का pakistan को ही मिल रहा है। वो बात और है कि आपने कभी उसके ऊपर डैम नहीं बनाए और हमने डैम बनाकर उनको रोका, और अचानक सत्तर साल बाद किसी को ख्वाब आया कि यार माना हमारे पास पानी बहुत ज्यादा है लेकिन वो हमेशा तो नहीं रहेगा, इसलिए आओ भाई डैम बना लो। तो मैंने पर्ल कॉन्टिनेंटल जो है आपका होटल कराची में, लाहौर में, दोनों के अंदर मैंने वो बॉक्सेस लगे हुए खुद देखे हैं जहां पर आप डैम फंड के लिए डालते हैं। वो साकिब निसार साहब जो फॉर्मर चीफ जस्टिस थे आपके, उनका ये प्रोजेक्ट था डैम का। वैसे उन पे भी सवाल होना चाहिए कि भाई उस क्या हुआ उस डैम फंड का। आपने कहा रिसोर्सेज की बात है सारी, तो pakistan का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, pakistan से रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। kashmir की अवाम तो अपने शोहदा को पाकिस्तानी झंडे में, परचम में लपेट के दफनाती है। बहुत सारे जो दहशतगर्द जिनको हम कहते हैं pakistan के नज़दीक वो फ्रीडम फाइटर्स हैं, और वो जब उनकी उनकी डेथ होती है किसी एनकाउंटर में, जब वो मारे जाते हैं तो उनको pakistan के परचम में लपेटा जाता है। ये तो हर किसी को पता है ये बात, मैं कोई ऐसी नई बात नहीं बता रहा हूं। तो वो तो इसको पूरा दो कौमी नजरिए के साथ में इस पूरे मसले को देखते हैं। वो तो ये कहते हैं कि हमारा रिश्ता ही pakistan से मजहब का है और मजहब की बुनियाद पे ये बात आज मैं पहली बार ऐसे सुन रहा हूं कि रिसोर्सेज का पंगा है और इंडियंस उन पे कब्जा कर रखा है। हमने तो कोई ऐसा सच कोई रियासत उससे पैसा नहीं कमाती है kashmir के पानी से, pakistan से कोई पैसा नहीं लेती है। और अब पहाड़ के ऊपर कोई अगर कोई वहां से दरिया निकलता है वो तो आएगा तो वो जमीन के ऊपर ही। तो अगर वो ये कहते हैं कि जी हमें इसका पैसा दें या कुछ और, आज तक मैंने ऐसा कोई मुतालबा नहीं सुना। मेरे ख्याल से और ज्यादातर लोगों के नजदीक जो हिंदुस्तान pakistan का इशू है kashmir को लेके, वो पानी को लेकर तो नहीं है, वो तो सन सैंतालीस से चला आ रहा है। ये तीस साल पहले जो वहां पर दहशतगर्दी जिसको मैं कहूंगा वो शुरू हुई है, आप क्या समझते हैं क्या वजह रही होगी उसके पीछे वो स्टार्ट हुई है? माफ करिए मैं तीसरी बार आपसे पूछ रहा हूं।
दहशतगर्दी की बात आप कर रहे हैं ना?
जी, दहशतगर्दी वहां पे ये आजादी की तहरीक आप जिसे कहती हैं, वो क्या क्यों वो क्यों शुरू हुई?
तो
हमारे नजदीक तो वो दहशतगर्दी है। आपका ये कहना है कि वो रिसोर्सेज की लड़ाई है। I don't think so Arzoo साहिबा।
नहीं, मैं सिर्फ रिसोर्सेज की लड़ाई नहीं कह रही, रिसोर्सेज की लड़ाई भी है, लेकिन आ, मुझे ये लगता है कि जो कश्मीरी हैं, चाहे वो हमारी साइड के भी हों, आ, वो या हिंदुस्तान की तरफ, वो एक इंडिपेंडेंट कंट्री चाह रहे हैं, ना वो pakistan के साथ आना चाह रहे हैं और ना ही वो Bharat के साथ रहना चाह रहे हैं।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है।
लेकिन
इंडिपेंडेंट कंट्री का मुतालबा तो उन्होंने बहुत कम दफा किया होगा। आपकी तरफ जो नेशनलिस्ट हैं वो बात करते होंगे, हमारी तरफ यासीन मलिक साहब हैं जो थोड़े बहुत बात करते हैं। अगर इंडिपेंडेंट कंट्री का ही मसला है तो वहां पर जो जम्मू का मुसलमान है, जो जम्मू का हिंदू है, वहां का सिख है, लद्दाख के बुद्धिस्ट हैं, वो तो नहीं मांग रहे इंडिपेंडेंट स्टेट। मुसलमान ही क्यों मांग रहा है? डोंट यू थिंक ये सेपरेटिज्म की प्रॉब्लम है, और वो भी इस्लामिक सेपरेटिज्म की? जम्मू kashmir में इस्लामिक सेपरेटिज्म है और बलूचिस्तान के अंदर रिसोर्सेज की लड़ाई है, क्योंकि वहां भी बसने वाले बेशतर लोग मुसलमान हैं। तो आपको नहीं लग रहा कि आप जब इन दोनों को इक्वेट करते हैं तो कहीं ना कहीं पे ज्यादती है ये?
नहीं, मुझे नहीं लगता कि ये कहीं ना कहीं पे ज़्यादती है, इसलिए कि इस तरह की जो मोमेंट्स होती हैं, इस तरह की जो अ, कहना चाहिए कि एक्टिविटीज़ होती हैं या इस तरह की जो तहरीकें होती हैं, वो हर कंट्री में होती हैं और बहुत जगह पर होती हैं। अब आप लोगों से क्योंकि हैंडल नहीं हो पाया इतने सालों में, आप लोग नहीं संभाल सके और न्यूज़ भी बाहर आती रही और इसी तरह की फुटेजेस भी आती रही जो ऑफ कोर्स pakistan ने तो नहीं बनाई थी ना, कहीं ना कहीं से आ, आपके यहाँ से ही लीक हुई, जबकि कहा तो ये जा रहा था कि मीडिया को इजाज़त नहीं है, लेकिन फिर भी उस जो है वो एक एक आदमी को जो है वो गाड़ी पे बाँध के पूरे में फिराया जा रहा था और ये सब कुछ था।
बिल्कुल।
तो उसकी तरफ जब ये चीज़ें होती हैं तो अगर आप किसी चीज़ को बैठ के टेबल टॉक पे नहीं लेके जाते, आप बातचीत के ज़रिए नहीं सॉल्व करते, जो भी प्रॉब्लम हो kashmir के लोगों को, तो फिर वो इसी तरह का रिएक्शन आता है। अगर आप बहुत देर तक किसी को दबाएँगे, उसकी बात नहीं सुनेंगे या उनके जो भी प्रॉब्लम्स है उसको सॉल्व नहीं करेंगे, तो यही रिएक्शन आएगा जो अ, के जम्मू
पानी के अलावा और क्या पानी के अलावा और क्या माँगे हैं उनकी? चलें बताएँ।
देखिए, हो सकता है ना, मैं अब आपको वही कह रही हूँ कि मैं कोई कश्मीरी तो नहीं हूँ कि मैं कहूँ कि उनकी क्या माँगे हैं, लेकिन जो मुझे समझ आई है वो यही कि वो अलग होना चाह रहे हैं या उनको जो कुछ गवर्नमेंट से चाहिए, हिंदुस्तान की गवर्नमेंट से जो उनको राइट्स चाहिए, जो कुछ वो माँग रहे हैं, उनकी कोई उनकी होंगी ज़ाहिर है डिमांड्स, वो पूरी नहीं की जा रही और जब वो पूरी नहीं की जा रही तो ऑब्वियसली रिएक्शन के तौर पे जो है आ, वो बाहर निकलते हैं और वो जो भी जितने भी आपके आर्मी के लोग खड़े हैं या फौजी वहाँ पर मौजूद हैं, उनके ऊपर अटैक करते हैं। और उसमें बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो सिर्फ फसाद फैलाने के लिए भी करते होंगे। मैं ये नहीं कह रही कि हर कोई बहुत सिंसियरली सब सब लोग कर रहे हैं, आ, कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिन्हें सिर्फ और सिर्फ इसीलिए कहीं से पेमेंट आ रही होगी, कहीं से उनको फंडिंग की जा रही होगी कि आपने जो है आराम से नहीं बैठना है और आपने ये फसाद या ये झगड़ा मचाते रहना है, ताकि लोग जो है बाकी के सारे काम छोड़कर और सिर्फ और सिर्फ kashmir की तरफ ही देखते रहे।
तो kashmir में जी।
और pakistan से भी इस तरह की बातें की गई हैं जो कि अटेंशन डाइवर्ट करना ही मैं कहूँगी कि जो मेन इश्यूज हैं उधर से अटेंशन डाइवर्ट करके। और दूसरा Bharat, Bharat की जो गवर्नमेंट है वो इस चीज को बहुत पहले सॉल्व कर सकती थी अगर चाहती तो वहाँ जाके बात होती।
ठीक है। अच्छा, चलें उस पर बात कर लेते हैं।
जी।
1990-91 के करीब फ़ौज हमारे बॉर्डर्स पर तो होती थी, लेकिन आम कश्मीरी के घर के बाहर नहीं खड़ी होती थी हिंदुस्तान की फ़ौज। आपका क्या ख़्याल है हिंदुस्तान की फ़ौज kashmir के घरों के सामने क्यों खड़ी हो गई आके?
इसीलिए मेरे ख्याल से ताकि वो जो एक दफा बहुत ज्यादा एक बार चल रहा था कि बाहर निकल के प्रोटेस्ट हो रहे थे और पथराव हो रहा था और सारा कुछ, शायद उसको रोकने के लिए आ, उन लोगों के घरों के आगे गई है कि ये लोग निकल के फिर उस तरह की रैलीज और प्रोटेस्ट ना कर सकें। ये तो एक आम सी चीज है, ये तो हर गवर्नमेंट करती है।
अगर मैं आपसे ये कहूँ कि वहाँ पर दहशतगर्दी हुई, pakistan स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी हुई 1990 की दिहाई में और उस दहशतगर्दी की वजह से वहाँ पर फ़ौज लोगों के घरों के सामने आई, क्या आप इस बात को कबूल करेंगी?
हम्म।
आ, मैं बिल्कुल इस बात को कबूल करूंगी कि नॉन स्टेट एक्टर्स जो हमारे यहाँ कहे जाते हैं, जिसमें हमारे गवर्नमेंट का कोई हाथ नहीं होता, लेकिन बहुत सी ऐसी तंजीमें pakistan में मौजूद हैं और जिन
बगैर स्टेट की गवर्नमेंट के हाथ के कोई सरहद पार कैसे कर लेता है आरज़ू साहिबा?
क्यों नहीं कर लेगा सर? ये आपको क्या लगता है कि ये लोगों ये लोग जो हैं इनके पास पैसा कम है? ये जो जगह-जगह इन्होंने डोनेशन बॉक्स लगाए हुए हैं kashmir जिहाद के नाम पर और आम पब्लिक पैसे दे रही है, तो उनको
क्या गवर्नमेंट उनको फंड नहीं क्या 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 गवर्नमेंट उनको खुला खुली छूट नहीं देती?
नहीं, गवर्नमेंट को खुली छूट देने के गवर्नमेंट को फायदा कोई नहीं है, सिर्फ और सिर्फ नुकसान है।
क्यों नहीं फायदा है?
और
ये तो लश्कर तैयबा को, हाफिज सईद को तो जनरल मुशर्रफ ने खुद कहा था कि हमने खुद ट्रेन कर करके वहां पर इंडियन kashmir में और मुजाहिदीन भेजे हैं, हमारी हुकूमत ने भेजे हैं, हमारी फौज ने भेजे हैं। ये तो आपके वहां से लोग कबूल कर चुके हैं।
नहीं देखें, बिल्कुल परवेज़ मुशर्रफ ने कहा है और उनकी बुक में भी मौजूद है और उन्होंने ये भी कहा था कि जी हमने जो है वो अफगानिस्तान में भी भेजे हैं और kashmir में भी भेजे हैं। लेकिन मैं आपको ये बता रही हूँ कि जो बिल्कुल स्टार्ट से आप जो बात कर रहे हैं वो तो यहाँ से हाफिज सईद ने कई बार कहा कि जी मैंने लड़के भेजे हैं वहां पर, और कई दूसरी तंजीमें हैं, कई दूसरे जो मजहबी किस्म की जो जमातें हैं उन्होंने फंड जमा किए और लड़कों को तैयार किया। जैसे मदरसों में मैं कह रही हूँ छोटे बच्चों को लोग छोड़ जाते हैं, उनके दिमाग में ये बिठाया गया कि हमने kashmir में जिहाद करना है, हमने हिंदुओं को मारना है, ये सब सिखा कर बिल्कुल इन्होंने भेजा है यहाँ से। ये इस बात से इनकार नहीं कर सकते।
तो इसका मतलब ये हुआ कि तो हुँ।
लेकिन अगेन जो गवर्नमेंट होती है, जो सॉरी आपकी बात काट रही हूँ, जो मेन गवर्नमेंट है जो अभी है या जो पिछली गवर्नमेंट थी, मैं उनकी बात कर रही हूँ कि वो डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होती। अगर कोई इस्टेब्लिशमेंट से करवा रहा है या अगर कोई डिक्टेटर हमारे यहाँ रहा है और उसने किया है कि वो पैसे लेकर या किसी भी तरीके से उसने ये काम किया है, तो वो मान भी रहा है उस चीज को। लेकिन जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स आती हैं, चाहे वो नवाज शरीफ साहब की हो या इमरान खान साहब की हो या पीपल्स पार्टी हो, उनको डायरेक्टली कोई फायदा नहीं होता, उनको सिर्फ और सिर्फ नुकसान होता है कि अगर Bharat के साथ हमारे टर्म्स खराब हो। लेकिन जो डिक्टेटर्स आते हैं, जो फौजी हुकूमतें आती हैं, इनको सिर्फ और सिर्फ फायदा होता है। ये इसी जिहाद के नाम पे लोगों से फंड लेते हैं, ये इसी जिहाद के नाम पे अपने जो भी इनके पेमेंट्स होती हैं वो ज्यादा हो जाती हैं।
आपने बेनज़ीर आपने बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की स्पीचेज़ को सुना है जो उन्होंने आपके ज़ेरे इंतज़ाम kashmir में की हैं और लोगों को उकसाया है? मैं आपको दिखा सकता हूँ।
देखिए, मैं आपसे यही बात कर रही हूँ कि पहले की बात और थी, पहले कई साल जब तक बेनज़ीर थी या उनसे पहले के लोग थे, कई जगह पर आके अभी तो इमरान खान साहब ने भी सेम वही कहा है, अभी इमरान खान
तो मैं ये मेरा सवाल बड़ा सिंपल सा है मेरा सवाल बड़ा सिंपल सा है कि kashmir में ये जो एक तसादम शुरू हुआ फौज और दूसरे जो भी एक जो सेकंड पार्टी है जिसको मैं टेररिस्ट कहता हूं, आप शायद उसे फ्रीडम फाइटर कहती हूं, आपको आपका क्या ख्याल है? मैंने आपसे पहले भी कहा कि फौज क्यों आई वहां पर, तो आप ये कह रहे हैं कि लोगों के इश्यूज थे जिनको लेकर वो बाहर निकले। मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा कुछ है। शायद pakistan में इस बात को रिवाइज करने की जरूरत है, उसे रिविजिट करने की जरूरत है। इस इशू से जो हमारे दरमियान एक और बड़ा इशू है, India के अंदर लोग ये कहते हैं कि हमने बार-बार pakistan के साथ अच्छे ताल्लुकात बनाने की कोशिश की है और ये दोनों मुल्क इसलिए आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं क्योंकि जब भी हमने अमन की कोशिश की है, pakistan ने हमेशा हमारी पीठ पर छुरा घोंपा है। आप क्या कहेंगी, क्या ये इल्जाम दुरुस्त है?
हाँ, इससे पहले कि मैं इस बात पे आऊँ, मैं एक चीज़ आपको ये कहना चाहूँगी कि बिल्कुल जो लोग किसी का नुकसान करते हैं, लोगों को मारते हैं, kashmir में हो या कहीं भी हो, मैं उनको फ्रीडम फाइटर नहीं मानती, मैं उनको टेररिस्ट ही कहूँगी। और बिल्कुल यहाँ से कई तरह की सपोर्ट्स थी उनको।
क्या जो बलूचिस्तान में लड़ रहे हैं वो भी टेररिस्ट हैं?
बिल्कुल, जो बलूचिस्तान में जो कुछ होता है तो वो भी मेरे ख्याल है वो भी फ्रीडम फाइटर नहीं है और वहाँ के कई लोग ऐसे हैं जिनसे आप बात कर सकते हैं, मैं उनको भी टेर-, अगर कोई किसी का नुकसान करता है, वहाँ पे ब्लास्ट कर रहे हैं, लोगों को मार रहे हैं, ये कोई फ्रीडम फाइटर्स नहीं है, ना बलूचिस्तान में और ना ही kashmir में।
तो आपने कहा कि उनकी जद्दोजहद तो जो है वो तो सारी की सारी रिसोर्सेज की लड़ाई है जो कि हुकूमत दे नहीं रही है, फिर तो वो एक लेजिटिमेसी मिल जाती है उनके स्ट्रगल को और आर्म स्ट्रगल भी उसका एक हिस्सा है।
हाँ,
मैं नहीं समझता कि हिंदुस्तान के अंदर कोई रिसोर्सेज की kashmir में लड़ाई है।
ये आप समझ रहे हैं ना, लेकिन कहीं ना कहीं ये पॉइंट यहाँ पे डिस्कस होता है और अ, मैंने कई लोगों से ये बात सुनी है, इसी वजह से मैं, मैंने आपसे ये बात कही।
ठीक है, चलें आगे बढ़े। मेरे सवाल का जवाब कि आप, आप दें प्लीज कि हमारे यहाँ कहते हैं कि हमने जब जब अमन की कोशिश की है pakistan ने बार बार हमारी पीठ पर छुरा घोंपा है। उनका ये जो इल्जाम है ये कितना दुरुस्त है?
आ, किसी हद तक आप सही, आ, मेरे ख्याल है 50% दुरुस्त है, क्योंकि पा, pakistan में आ, जो है वो जो एस्टेब्लिशमेंट है या pakistan की जो कहना चाहिए, जो लोग आ, हिंदुस्तान नफरत का चूरन बेचते हैं उनको सूट नहीं करता कि pakistan और आ, Bharat में दोस्ती हो, और ना सिर्फ उनको सूट नहीं करता बल्कि कुछ ऐसे लोगों को भी सूट नहीं करता जो यूरोप या अमेरिका से कह लें या किसी भी कंट्री से, जो हमें हथियार बेचते हैं। और उन हथियारों के जाहिर है अगर आपस में हम दोस्त हो जाएँगे या हमारे टर्म्स अच्छे चले दोस्त ना भी हों, एक तरह से लड़ाई झगड़े ख़त्म कर देंगे हम, बांग्लादेश और pakistan की तरह रहने लगेंगे, तो वो हथियार जो हम खरीदते हैं उन लोगों का बिजनेस खराब हो जाएगा। वो हथियार किसको बेचेंगे और जो हथियार खरीदते हैं हम और जिनके जरिए खरीदते हैं, जो pakistan में लोग हैं और वो हथियारों की डील करते हैं, जो उस बीच में से वो जो पैसा खाते हैं वो कैसे खाएंगे? तो जाहिर है इससे कई लोगों का नुकसान होगा pakistan में भी और इंटरनेशनली भी। तो इस वजह से pakistan जो है वो मुझे नहीं लगता कि कोई खास सीरियस बिहेवियर है यहाँ से लोगों का।
बाकी 50 परसेंट का इल्जाम आप किसको देंगी? आपने कहा कि 50 परसेंट तो India pakistan जिम्मेदार है, बाकी 50 परसेंट आप India को जिम्मेदार ठहराएंगी, तो उसके पीछे क्या वजह है?
नहीं देखें, मैं यही कहूंगी कि फिफ्टी परसेंट जाहिर है, फिर अगर फिफ्टी ना सही सिक्सटी परसेंट pakistan को दे दें, फोर्टी परसेंट, क्योंकि ताली जो है वो दोनों हाथों से ही बजती है।
चलिए 40 परसेंट India जिम्मेदार कैसे है?
बिल्कुल, अ, इसलिए कि Bharat जो है वो भी उतना ही जिम्मेदार है जितना pakistan है, क्योंकि जिस वक्त किसी किस्म का कोई अटैक होता है, जिसको आप कहते हैं कि जी pakistan की तरफ से ये हुआ या वो हुआ, उस मसले को Bharat ने हमेशा ही कुछ टाइम के बाद छोड़ दिया और उसको उसके आखिरी तक लेकर नहीं गए, जहां से वो कहते हैं कि जी हम, चाहे वो मुंबई अटैक हो या कुछ हो, या कसाब का जैसे था कि जी हमने जी डोजियर दे दिए तो हमने ये कर दिया तो हमने वो कर दिया, उसके बाद आपने उसको आगे परसू नहीं किया, आपने उसके बाद फिर दोबारा आपस में उनको उस चीज को लेकर, उस केस को लेकर जब तक उसको उसके आखिरी अंजाम तक नहीं पहुंचाते और एक तरह से pakistan भी उसमें कोऑपरेट ना करता कि हाँ जी अब यहाँ से ऐसा कुछ नहीं होगा, उस वक्त तक के लिए आपको जो है वो बातचीत का एक तो दरवाजा खुला रखना चाहिए था।
क्या करना चाहिए था?
आपको उस चीज को फाइल को उठा के पीछे रखना हल नहीं है।
मेरे ख्याल से हमारी तरफ से तो केस आज भी ओपन है, हमने बंद नहीं किया है।
आपने बंद नहीं किया है, लेकिन आपने उसके ऊपर काम भी नहीं किया है। अगर आप अगर आप
काम तो तब करते जब pakistan की गवर्नमेंट कोऑपरेट करती इन्वेस्टिगेशन में, उन्होंने तो क्लीन चिट दे दी खुद को।
वो खुद को क्लीन चिट दे दी है, वो सही है, लेकिन ये कि आप भी तो फिर बैठ गए ना, हम अपने आप को क्लीन चिट दे दें और आप हमें कहें ठीक है।
क्या अजमल कसाब पाकिस्तानी नहीं था? आप क्या समझती हैं कि क्या अजमल कसाब पाकिस्तानी नहीं था?
नहीं, मैं नहीं समझती वो बिल्कुल पाकिस्तानी था, उसकी फैमिली यहाँ है, जियो टीवी के हामिद मीर साहब उसके घर तक जा चुके हैं, सबके सामने हर चीज है, लेकिन
चलिए ये तो एक ठीक है, ये तो मुंबई का वाकया हुआ। उसके अलावा हमारी जब हम ये कहते हैं कि pakistan ने बार-बार हमारे साथ धोखा हमें दिया है, तो उसके पीछे हम ये कहते हैं कि 47, 48 से लेकर फिर 65, फिर 71, ये बार-बार India पे जो अटैक हुए हैं, उसके लिए वो कहते हैं कि pakistan जिम्मेदार है, हमने तो pakistan पे कभी अटैक नहीं किया। क्या आप समझती हैं कि जो चार जंगें हमारे दरमियान हुई हैं, वो सारी की सारी pakistan ने शुरू की हैं?
जी, बताया तो यही जाता है कि सबकी सब pakistan ने शुरू की थी, तो हमारे यहाँ के लोग भी यही बात करते हैं कि जी बिल्कुल हम हमने नहीं, नहीं।
आपके यहाँ तो कोई नहीं मानता, स्टेट की आपकी ऑफिशियल पॉलिसी तो ये है कि India ने शुरू की है।
आप मानते हैं आप मानते हैं Arvind, बहुत सी बातें ऐसी हैं जो pakistan पहले नहीं मानता था, pakistan के लोग नहीं मानते थे।
तो फिर 40% जब चार बड़ी जंगें, आज चलें टेररिस्ट इंसिडेंट्स को आप साइड में करें, टे-, टेररिस्ट इन-, जो एक अटैक हो उसको 40% तक India को जिम्मेदार ठहरा देना, हम तो विक्टिम हैं उस मामले में, हमारे ऊपर तो अटैक हुआ है। तो फिर आप, आपने कहा 60% pakistan जिम्मेदार है, 40% और हमारी क्या कमी है, हमसे क्या गलती हुई है जो 40% आपने हमें जिम्मेदार ठहराया?
देखिए, ये जो एजेंसीज़ होती हैं ना, चाहे वो pakistan की हो या Bharat की हो, ये एक दूसरे के यहाँ मुदाख़लत करती रहती हैं। इनका काम है एक दूसरे के यहाँ जासूसियाँ भी करती हैं, लोगों को भी भेजती हैं और इस तरह की चीज़ें बहुत बार pakistan ने बलूचिस्तान के हवाले से कही है कि जी हम हमने यहाँ पे जो है वो अ, बहुत ऐसी एक्टिविटीज़ हुई हैं अ, या ऐसे लोगों को देखा गया है, बल्कि जो हमारे यहाँ कहा जाता है कि जी वहाँ पे पासपोर्ट क्यों चेक होता है अ, बलूचिस्तान में, तो ये भी कहा गया कि वो इसलिए चेक होता है कोई बाहर निकले क्योंकि वहाँ पर इंडियंस अपने लोगों को बहुत भेजते हैं। तो अ, एक चीज़ है यहाँ पे मौजूद कि एक एक दूसरे से शिकायत है, एक दूसरे के साथ प्रॉब्लम है। तो जब मैं India को कह रही हूँ कि 100% तो pakistan का कसूर नहीं हो सकता ना कि pakistan टेररिस्ट भी भेज रहा है, pakistan सब कुछ कर रहा है और Bharat कुछ नहीं कर रहा। Bharat भी कुछ ना कुछ कर रहा है और जैसे मैं कह रही हूँ कि जो भी केस होता है आप लोग उसको हर थोड़े दिन के बाद, दो 2 वीक्स के बाद, 3 वीक्स के बाद, ज़्यादा ज़्यादा महीना चलाते हैं, उसके बाद आराम से बैठ जाते हैं।
मैं ये नहीं कह रहा, चलें।
जब तक आप किसी चीज़ को उसके अंजाम तक नहीं पहुंचाएँगे, उस चीज़ के साथ दूसरी कंट्री के साथ मिलके काम नहीं करेंगे, आपका ये नुकसान होता रहेगा और ना सिर्फ आपका, ये बहुत बड़ा नुकसान pakistan का भी है, उसकी इमेज भी खराब होती है और उसके लोग भी मारे जाते हैं।
जी जी
लेकिन सिर्फ ये कह देना कि जी ठीक है, ठीक है, ऐ-, ऐसा नहीं होता।
जी, आपका पॉइंट आ गया। चलें जी, आपका इसमें पॉइंट आ गया। बात यह है आरज़ू साहिबा कि pakistan की तरफ से अगर चार जंगें की जाएं, जिसको आपने भी अभी कबूल किया है, तो India एक ऐसा मुल्क जो आबादी के लिहाज से, रिसोर्सेज के लिहाज से pakistan से 5-7 गुना बड़ा है, तो फिर हम क्या एक जासूस भेजने की सलाहियत भी नहीं रखते क्या? ये तो एक ज्यादती होगी। इनफैक्ट हमारी गवर्नमेंट्स का ये फेलियर होगा कि अगर वो जासूस ना भेजे वहां पर और वहां से दहशतगर्द हमले हों और उसके बाद वहां चार जंगें अगर आपके ऊपर नाफिज की जाएं, तो इसमें फिर India को तो जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता आरज़ू साहिबा।
नहीं Arvind जी, अगर बहुत अच्छे टर्म्स हो जाए जी।
जो, जो ट्रस्ट, जो ट्रस्ट डेफिसिट है, एक सेकंड प्लीज, जो ट्रस्ट डेफिसिट है वो तो आपने चार जंगें करके और बढ़ा दिया है, उसके बाद हिंदुस्तान को ये कहना कि नहीं आप सामने से जासूस ना भेजें, अगर आप भेजेंगे तो फिर आप भी बराबर में दोषी होंगे, आप आप भी जिम्मेदार होंगे, ये कहाँ तक दुरुस्त है?
नहीं देखें अरविंद जी, अगर बहुत अच्छे टर्म्स भी हो जाए ना हिंदुस्तान pakistan के और आपस में इस तरह की शिकायतें ना रहें, ये एजेंसीज तब भी यही काम करेंगी। रॉ का जो काम है वो यही है कि वो pakistan में एक चेक रखे और आईएसआई का भी यही काम है, वो हमेशा करते रहेंगे, इस चीज को रोक कहीं भी नहीं आएगी।
ये काम फिर बांग्लादेश और Bharat के बीच में क्यों नहीं होता?
वो तो आप लोग जानते होंगे होता है या नहीं होता, लेकिन ये कि जिस लेकिन जिसके साथ क्यों
नहीं होता। हमारे हमारी उनकी इंटेलिजेंस एजेंसी के साथ हमारा कोई वहां पर तसादम नहीं है।
तो आप लोगों का बांग्लादेश के साथ कोई लड़ाई झगड़ा भी तो नहीं है ना? आपके आप आपके
Exactly that's the whole point. लड़ाई झगड़ा नहीं है, pakistan ने चार लड़ाइयां करी तो एक झगड़ा डेवलप हुआ, तो उसकी एवज में ये सब हो रहा है। Don't you think so?
बिल्कुल, और लेकिन देखें जंगें जो हुई हैं वो प्रोवोक भी तो किया जाता है ना कि pakistan को इस हद तक ले जाया गया हो कि फिर pakistan की फौज ने सोचा हो कि जी हम अटैक कर देते हैं, जो कि मुझे नहीं समझ आती कि ऐसा क्यों हुआ।
Okay, पैंसठ की जंग में पैंसठ की जंग में आपको क्या लगता है India ने क्या प्रोवोक किया था pakistan को? हमारे ताल्लुकात तो बड़े अच्छे थे, पंडित नेहरू इस्लामाबाद की जो जब फाउंडेशन रखी गई तो वहां वो गए, मैंने खुद इस्लामाबाद में वो तमाम तस्वीरें देखी हैं।
देखें कोई ना कोई जो पॉलिटिशियंस होते हैं या जो उस वक्त की गवर्नमेंट्स थी उनके दरमियान कुछ ना कोई बात तो हुई होगी। ऐसा तो नहीं हो सकता कि सुबह उठे और उन्होंने सोचा चलो आज कोई काम नहीं है, हॉलीडे है, तो चलो Bharat पे अटैक कर देते हैं। ऐसा नहीं होता, ये चीजें बढ़ती हैं।
लेकिन आप ये आप दो बातें नहीं कर रही हैं, आप ये कह रही हैं चारों जंगें हमने की और फिर ये कह रही हैं कि India ने प्रोवोक किया होगा इसलिए pakistan ने अटैक किया होगा। Don't you think this, ये तो फिर मिक्स करने वाली बात होगी बात इसको।
नहीं, मैं मिक्स तो नहीं कर रही हूँ, ये मैं यही कह रही हूँ कि आपने कहा कि जी pakistan ने अटैक किया, मैंने कहा बिल्कुल pakistan ने अटैक शुरू किया है, लेकिन उसके वजह मैं कह रही हूँ कि कोई रीजन तो रहा होगा ना, ऐसा तो नहीं हो सकता कि सुबह उठे और अटैक कर दें।
नजदीक पैंसठ की जंग की क्या वजह रही होगी? आपके नजदीक पैंसठ की जंग की क्या वजह है? आप एक सहाफी हैं।
बिल्कुल, चाहे वो पैंसठ की जंग हो या 71 की, ऑफ कोर्स जब आप इंटरफेयर करेंगे किसी कंट्री में, जब ये कहा जाएगा कि pakistan को एक्सेप्ट ही नहीं किया जा रहा था और pakistan को मुसलसल जो है वो Bharat की तरफ से कोई ना कोई स्टेटमेंट आती रहती थी, या इन लोगों की आपस की जो पॉलिटिशियंस की बातें होती हैं, जो अक्सर ये आप कह सकते हैं कि एक तरह की इनकी पॉलिटिक्स ही होती है और उसमें आम आदमी पिसता है, तो बिल्कुल ये
आप ये कह रही हैं प्रोवोक Bharat ने किया, अटैक pakistan ने किया।
मैं हर जंग में कह रही हूँ, मैं सिवाय कारगिल के, Kargil was a blunder, Kargil एक बहुत बड़ा ब्लंडर था, लेकिन पैंसठ
पैंसठ में तो पैंसठ में India की एक एक मिसाल दें जिसको मैं ये कह सकूं कि ये प्रोवोकेशन India की तरफ से हुई। I am sure आप डिफेंस डे मनाते हैं, इतना बड़ा दिन है छह सितंबर का pakistan में कि pakistan का दिफा हुआ, अंधेरी रात में हिंदुस्तान ने हमला किया, ये कहानी है। आपका क्या ख्याल है, क्या वो वजह थी जिसके पीछे जंग हुई?
नहीं, अब वो वजह तो मैं आपको एग्ज़ैक्टली नहीं बता पाऊँगी, लेकिन मुझे मैं आपसे यही कह रही हूँ कि कोई ना कोई रीज़न रहा होगा, जिसकी वजह से ये जंग हुई और जिसकी वजह से pakistan ने अटैक किया या Bharat जो है उसने अंदर आने की कोशिश की।
वजह भुट्टो साहब बताते हैं,
ये
वजह भुट्टो साहब ने नहीं, Bharat ने अंदर आने की कोशिश नहीं की जी। भुट्टो साहब खुद बताते हैं कि pakistan की जो मिलिट्री लीडरशिप है उनको उनकी सही जगह दिखाने के लिए ये काम करना जरूरी था। भुट्टो साहब ने अपनी तरफ से, ये आप प्लीज इसको पढ़ें, भुट्टो साहब ने कहा कि कश्मीरीज जो हैं वो बंदूकें लेकर बगावत के लिए तैयार हैं, उनके पास असले की कमी है, वो हमारे मुंतजर हैं, हम जैसे ही अंदर जाएंगे वैसे ही kashmir liberate हो जाएगा। और उस वक्त सदर अयूब खान को ये लगा कि मैं तो फातेह kashmir कहलाऊंगा और ऐसे मौके से कैसे मैं जो है पीछे जा सकता हूं, फौज की अपनी क्रेडिबिलिटी का सवाल था। तो भुट्टो साहब का मशवरा था और सदर अयूब ने ये उनके मशवरे को मानकर एक झूठे मशवरे को कि जी kashmir में तो लोग बंदूकें ले, बस वो आप वो they are up in arms, हमारे अंदर घुसने की देर है। और इस पर सदर अयूब जो है एक्शन लेके और kashmir में चले गए। तो बात यह है कि जब वो अंदर गए तो बाद में पता चला कि यहाँ तो कोई नहीं है जो कि बंदूक लेके खड़ा हो और जो यहाँ पे हमारा जो हमारी राह तक रहा हो, ऐसा कुछ नहीं हुआ था। तो यहाँ जंग यहाँ से शुरू हुई, फिर India ने रिटेलिएट किया।
नहीं, ये चीज़ तो आप कारगिल में भी देख सकते हैं कि हो सकता है कि 65 के उसमें मेरी इतनी मालूमात नहीं थी, आपने बहुत शुक्रिया कि मुझे बताया। और लेकिन ये कि अगर हम कारगिल को देखें तो कारगिल में भी यही कहा गया था कि जी हम अगर कारगिल फतह कर लेंगे तो हम kashmir भी फतह कर लेंगे, और यही कह के मुशर्रफ साहब गए थे। और वहां से फिर वो नवाज शरीफ साहब ने जो है वो बिल्कुल उनको ना मालूम था, ना वो एग्री थे, ना वो सपोर्ट कर रहे थे। तो वो भी हमने एक ब्लंडर किया था और उसके ऊपर आज तक मुशर्रफ साहब जो है अपनी गलती को मानने को तैयार नहीं है, जिसमें बेशुमार लोगों की जानें गईं। तो आ, उसको मैं यही कहूंगी कि कुछ ना कुछ गलती यहाँ से होती है और कुछ ना कुछ वहां से भी हो, होता है, ऐसा नहीं है कि लेकिन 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 कारगिल टोटली कार, कारगिल जो है वो 200% जो है कारगिल बिल्कुल आ, हमारी गलती थी और हमारा ब्लंडर था, बिल्कुल है।
वो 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 कुछ मैं जानना चाहता हूं, मुझे एक वाकया बताएं।
और आ, अगर आप 71 का देखें तो 71 भी pakistan की गलती थी, India की सिर्फ इतनी थी कि India जो है वो उसने खामखाई एक जैसे कहते हैं ना दूसरे की जंग में आके अपना नाम खराब किया और कुछ नहीं, क्योंकि जो हरकतें हमने बांग्लादेशियों के साथ की थी, जो हमने उनके साथ बिहेवियर रखा था, जो हमने उनको एक तरह से इंसल्ट हम उनकी करते थे, हमारे साथ यही होना चाहिए था और सही हुआ है। और आज देखें बांग्लादेश कहाँ है, अगर वो हमारे साथ होते तो शायद वो अभी तक वो भी इसी तरह के जनूनी पागल बने हुए होते। तो 71 की वॉर जो थी वो भी हमारी ही गलती थी, Bharat की गलती मैं इस तरह से मानती हूँ कि Bharat ने उसमें आकर और अपने आप को अपना नाम उसमें करके कि क्योंकि उन्हें पता ही था कि जी ये तो बन ही जाना है। और आज तक आपके लोग कहते हैं कि जी बांग्लादेश तो हमने बनाया, बांग्लादेश आप लोगों ने नहीं बनाया।
नहीं, ऐसा भी नहीं है। वो अब वो क्लेम वो हमने नहीं हमने नहीं बनाया, वो बंगालियों ने बनाया है।
एक सेकंड में, बांग्लादेश Bharat ने हरगिज़, आपके बहुत से पैनलिस्ट आके कहते हैं बांग्लादेश Bharat नहीं, बांग्लादेश Bharat ने हरगिज़ नहीं बनाया, हमारे अपने करतूतों ने बांग्लादेश बनाया है और हम ये डिजर्व करते थे।
बिल्कुल। हमारे यहाँ पे देखिए जी एक रिफ्यूजी क्राइसिस हो गया था, जिस तरह से अफ़गानिस्तान में जब कोई खाना-जंगी होती है तो वहाँ से एक इन्फ्लक्स आता है रिफ्यूजीज़ का और उस वजह से फिर pakistan ना चाहते हुए भी इन्वॉल्व हो जाता है because neighbouring state है, बॉर्डर लगता है, लोग आ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
देखें वॉर ऑन टेरर तो जो है अफ़गानिस्तान में हुआ था, फिर भी 70,000 पाकिस्तानी मारे गए, वो शहीद हो गए। तो ठीक उसी तरह से हमारे यहाँ जब मिलियंस में रेफ्यूजीज आए तो उसका असर हमारे स्टेट पे पड़ा। तो वो अगर आपने अगर थोड़ा सा बड़े दिल का वहां पे मुजाहरा किया होता, शेख मुजीब को हुकूमत दी होती, तो शायद उसमें कुछ और ही कहानी होती। मैं उन चीजों में नहीं पड़ना चाहता, मैं सिर्फ आपसे ये जानना चाह रहा था कि वो जो आपने पता नहीं वो बात कहाँ से शुरू हुई थी कि वो 60% और 40% आपने कहा कि India जिम्मेदार है। मैं हैरान था कि मैं इसकी 40% कहाँ पर, मैं जानना चाहूंगा कि वो 40% कहाँ है ताकि मैं भी उस 40% पे खुल के बात कर सकूं। खैर मुझे वो नहीं मिला, मगर मैं आपसे ये जानना चाहता हूं आरज़ू साहिबा, हम आगे कैसे बढ़ें? ये इतने सारे मसले मसाइल हैं, एतमाद लोगों का एक दूसरे से खत्म हो चुका है, जिस तरह की बयानबाजी हो रही है दोनों तरफ से आज, तो ऐसे में रियलिस्टिकली आपको हमारा मुस्तकबिल क्या नजर आता है, जो कि आज का जो प्रोग्राम है उसका बुनियादी सवाल?
अ, हमें अ, मेरी अगर आप मुझसे पूछें तो मुझे आगे फ्यूचर अ, बेहतर नज़र आता है, क्योंकि जो नई जनरेशन आई है वो उस तरह की नहीं है जो हमारी पुरानी जनरेशन जिस तरह की बात किया करती थी pakistan और Bharat को लेकर। और एक जैसे मैंने आज भी एक डिबेट में मैं गई थी तो मैंने कहा कि एक दूसरे के ऊपर अटैक करना बहुत आसान है। आप हमने यहाँ से अटैक कर दिया, आपने वहां से हमें रिस्पॉन्स कर दिया, या हमें हमारे कुछ लोग मार दिए, हमने आपके असल जो अगर दोनों कंट्रीज को अपने आप को बड़ा बहादुर साबित करना है और अपने आप को बहुत स्ट्रांग बताना है तो वो एक दूसरे को जीने का हक देकर करना होगा। हमें एक दूसरे को बर्दाश्त करना होगा, हमें ये बात माननी पड़ेगी। कोई भी परफेक्ट नहीं होता है, pakistan भी परफेक्ट नहीं है, Bharat भी नहीं है, हर कमी दोनों देशों में है और हमें उसको लेके साथ चलना पड़ेगा। और अच्छी बात यह है कि जो नई जनरेशन आई है वो हमारी आपकी तरफ भी I am sure कि उसी तरह की होगी, लेकिन हमारी तरफ जो आई है वो अब Bharat के साथ मजीद लड़ाई झगड़े नहीं चाहती। वो चाहती है कि Bharat के साथ हम क्रिकेट खेलें, Bharat के साथ हम विजिट करें, हम जगहें देखें जो हम भारतीय फिल्मों में देखा करते हैं और ताजमहल और बहुत सारी जगहें ऐसी हैं जहाँ पे वो विज़िट करना चाहते हैं। हम थक गए हैं लड़ लड़ कर, हम थक गए हैं एक दूसरे को बुरा भला कहते कहते, और हम ये चाहते हैं कि जो हमारी किताबें हैं, यानी हमारी जो स्कूल कॉलेजेस में जो पढ़ाई जाती हैं, उसमें जो नफ़रत सिखाई जा रही है और जो नफ़रत बताई जा रही है किसी दूसरे मज़हब के लिए, किसी दूसरी कंट्री के लिए, वो अब बंद हो जानी चाहिए और मेरे ख्याल है हो भी जाएगी, क्योंकि इसके ऊपर लोग अब बात करने लगे हैं। परवेज़ हूद भाई और इस तरह के कई लोग हैं जिन्होंने इस बात को उठाया है। और हमें ये भी बताया गया, आदिशिर कावस जी का मैं हमेशा नाम लेती हूँ, उन्होंने ये भी कहा था, जो हमारे एक सीनियर जर्नलिस्ट हुआ करते थे कराची में, कि pakistan को Bharat के साथ कैसा बिहेवियर रखना चाहिए, तो उन्होंने कहा बिल्कुल ऐसा जैसा एक छोटे भाई को बड़े भाई के साथ रखना चाहिए। तो बिल्कुल pakistan को ये समझ के चलना होगा कि हम कंपेयर नहीं कर सकते Bharat के साथ या किसी भी दूसरी कंट्री के साथ। अगर जिस दिन हमने जो कहते हैं इमरान खान साहब कभी कहते हैं कि जी मैं रियासत मदीना बना रहा हूँ, कभी कुछ बना रहे होते हैं, अगर वो सब छोड़ दें और उसके बजाय सिर्फ हम बांग्लादेश के जो स्टाइल है, उनका जो मॉडल है, उसको अगर हम कॉपी करना शुरू कर दें तो शायद बहुत से मसले हल हो जाएं। और आगे का फ्यूचर मैं बेहतर देख रही हूँ। अगर आप बाकी सब चीज़ें छोड़ दें और आप सिर्फ अपने यहाँ की डिबेट्स ही देखना शुरू कर दें थोड़ी सी, तो आप कोई एक साल पहले या डेढ़ साल पहले जब मैंने ज्वाइन किया था और मैं इंडियन मीडिया पे जाना शुरू हुई थी, उधर से लेके और अभी तक की अगर आप डिबेट्स देखें तो आप देखेंगे कि बहुत सिविलाइज्ड हो गए हैं। बहुत हद तक कुछ ही चैनल्स रह गए हैं जहाँ पे एक तरह से एक दूसरे के ऊपर अटैक किया जा रहा होता है, चीखम चिल्ली मची होती है, वरना अब लोग पसंद आए ना पसंद आए एक दूसरे की बात को सुनते हैं और सुनना भी चाहिए। हर कोई हमारी मर्जी की बात नहीं करेगा। यही चीज़ लेके मेरे ख्याल है आगे लोग बढ़ेंगे और लोग कहीं ना कहीं पे इस चीज़ को हम एक सुलझी हुई कंट्री के तौर पे दोनों को देखेंगे। और अच्छा, मैं तो अच्छा फ्यूचर चाहती हूँ, दुआ करती हूँ और कोशिश भी करती हूँ, और मुझे बहुत उम्मीद है जिन लोगों से मैं बात करती हूँ कि हम उस चीज़ को आगे बढ़ा पाएंगे और एक पुरसुकून ज़िंदगी दोनों तरफ हमें नजर आएगी।
जी Arzoo kazmi साहिबा, आपने बहुत ही अच्छी बातें की। उसके साथ साथ कुछ हिंदुस्तान pakistan की जो बातचीत की, गुफ्तगू की तलखी होती है वो भी यहाँ हुई, तो इसका भी एक अपना ही मज़ा है। मैं चाहूँगा कि अगली बार जब आपसे बात हो तो आप kashmir पर जो आज हमने गुफ्तगू की है उस पर फिर से आप एक बार नज़रसानी करें और हम इस पर फिर जो है कोई फिर से हम बात करें, क्योंकि जब तक हमारे दरमियान ये जो मसले हैं, जो रियल एक्चुअल इश्यूज हैं, हम उनको, उनकी तारीख को, उस उनके पस मंज़र को हम सही तरह से नहीं देखते हैं, तो फिर ये जो गलतफहमियां हैं ये ख़त्म तो नहीं हो सकती। हमें चाहिए कि हम ऑब्जेक्टिवली डिस्पैशनेट होके और इन चीज़ों को हम देखें। आज आपने वक्त दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे फिर बात होगी। Thank you so much.
Thank you so much Arvind कि आपने बुलाया, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, बहुत कुछ सीखने को मिला। और मैं अभी भी यही कहती हूँ कि आ, बिल्कुल मैं आज भी जितने भी लोग आते हैं, चाहे मेरे शो में आए चाहे किसी और शो में हो, मैं उनसे बहुत कुछ सीखने की कोशिश कर रही हूँ और अभी भी आ, मेरा ख्याल है बहुत कुछ पढ़ने को और बहुत कुछ सीखने को रहता है। और आज आपसे भी मैंने जो है वो कई चीज़ें सीखी हैं। बहुत शुक्रिया कि आपने।
दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा और वीडियो को आपने काफ़ी इंजॉय किया होगा। ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का बटन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हम आपके लिए ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। और वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। तो अगली वीडियो तक आप अपना ख्याल रखिए, हम जल्द मिलेंगे। जय हिंद, जय Bharat.